आईआरएफसी के शेयर में आज हमें चार परसेंट के आसपास यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है एंड यहाँ पर डिविडेंड भी यहाँ पे जो है बातें चल रही है कि भैया डिविडेंड भी आने वाला है, जो कि आपको 10 नवंबर के आसपास जो है यहाँ पर आई थिंक लास्ट डेट होगी, उससे पहले आपको शेयर बाय करना है एंड आपको डिविडेंड मिल जाएगा। 10 नवंबर याद रखिएगा इस डेट को। अब यहाँ पर देखो, मैं तो पर्सनली डिविडेंड में इंटरेस्टेड नहीं रहता हूँ, मेरे को तो बस ये है कि मेरे को पैसा बनाना है शेयर एंड मैं निकल जाऊंगा। अब देखो यहाँ पे टेक्निकल बेस पे, अच्छा फंडामेंटल काफी लोग पूछे तो फंडामेंटल कुछ भी नहीं है कंपनी के, फंडामेंटल कुछ खास नहीं है, मतलब कंपनी ऐसा नहीं है कुछ भी नहीं है, खास नहीं है। एंड जो मोमेंटम आई है इसके बाद अगर यहाँ पर मार्केट्स थोड़ी बहुत थमते हैं, थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिलता है तो शेयर में एक गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो इसलिए यहाँ पे आप फंडामेंटल इंपॉर्टेंट नहीं है, फंडामेंटल वहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है जब शेयर चल नहीं रहा होता बहुत टाइम से। ये शेयर चल चुका है एंड ऊपर से थोड़ी सी जो है वीकनेस यहाँ पे शो करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे मस्त स्टॉक चला है एंड अब यहाँ पर एक पैटर्न बन रहा है इस टाइप का, समझ रहे हो। अगर किसी को समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो मैं बताता हूँ कप टाइप का ये जो है पैटर्न बनता जा रहा है। तो अगर ये पैटर्न पूरा बनता है एंड इस लेवल का ब्रेकआउट आता है तो यहाँ से जो है इतना जितना ये मोमेंटम है, ठीक है, इतना ही मोमेंटम हमें ऊपर को भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो समझ गए क्या बोलना चाहता हूँ, छोटा सा बस एक ये है कि भैया एक पैटर्न बन रहा है, पैटर्न के बेस पे हम लोग यहाँ पे ट्रेड लेने वाले हैं। कैसे ट्रेड लेने वाले हैं अब ये ध्यान से देख लो। सबसे पहले तो देखो, अगर जो है ये इधर के नीचे निकलता है, ये वाला जो लेवल है हमारा, ठीक है, जो कि ये वाला लो है और ये लो है आपका 67.2, ठीक है। अगर इस लो के नीचे निकलता है तो ये फिर पैटर्न हमारा जो है फेल हो जाएगा एंड हम इस पैटर्न पर फिर काम ही नहीं करेंगे, ठीक है। ये चीज सबसे पहले ध्यान रखनी है, आपको नोट डाउन करना है। 67.2 के नीचे अगर ये स्टॉक निकला आईआरएफसी तो यहाँ पे मैं पर्सनली काम नहीं करूंगा, ठीक है। ये भी मैं अभी के अभी क्लियर कर देता हूँ। अब काम कहाँ पे करना है, पहले तो ये पैटर्न बन जाने दो एंड इस पैटर्न के बाद जो है 84.3 का एक लेवल यहाँ पे फटाफट नोट डाउन कर लो, बट उससे पहले फटाफट जाओ Telegram पे सर्च करो विजू स्टॉक माइंड, फ्री में स्टॉक्स मिलता है जहाँ पे आपको शेयर वेयर मिलता है। यहाँ पे देख लो भैया, यहाँ पे चार हज़ार नौ सौ में लगाए थे हमने केपीआई ग्रीन में, आप देख लो सेवेंटी वन थाउजेंड के मालिक यहाँ पे बन चुके हैं। तो इस टाइप की चीज़ आपको फ्री में मिल रही है, फटाफट जाओ सर्च करो एंड ज्वाइन कर लो। फिलहाल फ्री है वो चैनल, बाद में पेड रहेगा, तो अभी कभी जाके सर्च करिए ज्वाइन कर लेना। जो चैनल का नाम है वही आपको सर्च करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये लेवल है 84.3, तो जैसे इसके ऊपर वन डे की क्लोजिंग आ जाती है तो जो भी उसका हाई होगा उसके बाद मैं इस शेयर को बाय करूंगा, ठीक है। टेन परसेंट का जो है मैं यहाँ पर अपना पहला टारगेट लेके चलूंगा एंड टेन परसेंट का हमारा पहला स्टॉप लॉस भी होगा, ठीक है। दस परसेंट का स्टॉप लॉस हिट हो तो एग्जिट ले लेंगे, दस परसेंट का पहला टारगेट हिट हो गया तो उसके बाद हम लोग स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे, ठीक है। समझ गए? किसी को कोई कंफ्यूजन हो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है। फिलहाल इस वीडियो को रोकते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्त, आने वाले विशाल सुशील, चलो बाय।